आप देख रहे हैं प्राइम टीवी सच साहस सरोकार आएज जानते हैं इस पूरी घटना के बारे में हमारी इस खास रिपोर्ट सीएम भगवंत मान ने दिये जाज के आदेश मुहाली सिच चंडिगर युनिवर्सिटी में वीडियो लीक कांड को लेकर पूरी कहानी सामने आई जिसमें शक के बाद लड़की को पकड़ा गया तो उसने अशलील फोटो और वीडियो डिलीट कर दिये वही जब हॉस्टल प्रबंधन ने लड़की के मोबाइल से उसके साथ ही लड़के को मेसेज कर सवाल पूछा तो उसने अशलील वीडियो का स्ट्रीन शॉट भेज दिया जिसके बाद युनिवर्सिटी प्रबंधन ने पुलिस के पास इस मामले की शिकायत दर्ज कराए और पुलिस ने इस मामले में आरोपी छात्रा और उसके साथ ही पर IPC की धारा 354C और IT Act के तहत केस दर्ज किया जिसके बाद मामले में दर्ज FIR के अनुसार शाम 3 बजे कुछ लड़कियां हॉस्टल वॉर्डन राजविंदर कौर के पास पहुची और उन्होंने शक जताया कि आरोपी छात्रा वॉस्ट्रू में 6 लड़कियों का वीडियो बना रही थी वॉर्डन राजविंदर कौर ने लड़की से पूचताच भी की इसकी बाद उनिवर्सिटी की गर्ल्स हॉस्टल मैनेजर रितू को इसकी जानकारी देकर आने को कहा वर्डन आरोपी छात्रा और शक जताने वाली लड़कियों को लेकर गर्ल्स हॉस्टल मैनेजर के पास पहुची वहाँ आरोपी छात्रा से पूछा गया तो उसने फोटो या वीडियो बनाने से इनकार कर दिया जिसके बाद मैनेजर ने दावा किया कि जब उसने आरोपी छात्रा का मुबाइल चेक किया तो उसमें से फोटो और वीडियो डिलीट किये हुए मिले बता दे आरोपी छात्रा के मुबाइल पर लगातार कॉल और मैसेज आ रहे थे जिसके बाद मैनेजर को उस पर शक हो गया और मैनेजर ने आरोपी छात्रा को कॉल उठाने को कहा और स्पीकर ओन करवा लिया मैनेजर ने छात्रा को कहा कि वो कॉल करने वाले लड़के को कहे कि उसके पास जो फोटो और वीडियो है वो उसे भेजे ये सुनकर लड़के ने उसे अश्लील वीडियो का स्ट्रीन शॉट फेज दिया जिसके बाद मैनेजर के सक्ती करने पर आरोपी छात्रा ने सारी बाते कुबूल की कि फिल्हाल इस खास रिपोर्ट में इतना ही देश दुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रहे हैं प्राइम टीवी आप देख रहे हैं प्राइम टीवी सच साहस सरोकार